नमस्कार दोस्तों, welcome to our channel. My name is Himani और मैं आपकी हेल्प करूंगी आपके स्क्रीनिंग एग्जाम, जो लेक्चरर का भी यूकेपीएससी का स्क्रीनिंग एग्जाम आया है उसमें मैथ्स एंड जो रीजनिंग वाला पोर्शन है उसमें आपकी मैं हेल्प करूंगी। जैसे कि आप सब लोगों को पता ही होगा कि पाँच पाँच तारीख से पाँच दिसंबर से हमारा स्क्रीनिंग का नया बैच शुरू हो रहा है। उसके लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं इस नंबर पर 7409287156, ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। अब सबसे पहले जो मैथ्स में आपको पॉइंट्स ध्यान रखने हैं कि आपको तैयारी कैसे करनी है वो आपको मैं बता दूं। तो फर्स्ट पॉइंट है शॉर्ट ट्रिक्स। तो कई बच्चे बस शॉर्ट ट्रिक्स के पीछे ही भागते रहते हैं कि हमें बस शॉर्ट ट्रिक्स से जाननी है हर क्वेश्चन की। तो क्या सारे क्वेश्चन शॉर्ट ट्रिक्स से हो सकते हैं? तो हमारा आंसर है नहीं, हम हर एक क्वेश्चन को शॉर्ट ट्रिक से नहीं कर सकते। कुछ सिलेक्टिव क्वेश्चन होते हैं जो सिलेक्टिव ट्रिक्स पे बेस्ड होते हैं और वो क्वेश्चन आते हैं। तो मैं उनके क्वेश्चंस की भी आपको लिस्ट बताऊंगी कि कौन से क्वेश्चन में कौन सी ट्रिक लगेगी। दूसरा कंसेप्ट। तो फिर क्या हमें बेसिक से स्टार्ट करना पड़ेगा, बिल्कुल शुरुआत से करना पड़ेगा? नहीं, मैं इसके लिए भी ये नहीं कहूंगी कि आप सारे क्वेश्चन में जाके ट्रेडिशनल मेथड्स फॉलो करिए। आपको कोई मैथ्स में पीएचडी नहीं करनी है। आपको 40 क्वेश्चन का एक एग्जाम अटेंड करना है, उसमें भी आपको पता होना चाहिए कि इससे पहले एक बात है कि आयोग बहुत से क्वेश्चन रिपीट करता है। अब वो कौन से क्वेश्चन होते हैं उनकी लिस्ट भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगी कि आपको कौन कौन से क्वेश्चन तैयार करने हैं और कंसेप्ट के पीछे भी नहीं दौड़ना है। हमें एक बात जरूर पता होनी चाहिए कि कोई भी चैप्टर ले ले हम, ये हमारे पास सिलेबस है, चाहे परसेंटेज है, रेशियो प्रोपोर्शन है, उसमें मैक्सिमम जो क्वेश्चंस होते हैं 12 से 15 टाइप के आपके पास क्वेश्चन होते हैं। आप एक टाइप के 4 या 5 क्वेश्चन कर लीजिए, 2 दिन में आपका एक चैप्टर इजीली क्लियर हो जाएगा। बस आपको तैयारी करते रहना है, शॉर्ट ट्रिक्स जो बताई जाएंगी क्वेश्चंस में, जिस क्वेश्चन के लिए वो अप्लाई हो रही है उनको ध्यान रखना है, जहां पे कोई कंसेप्ट क्लियर किया जाएगा उसको आपको ध्यान रखना है। और अगर आप हमसे हमारे साथ तैयारी करना चाहते हैं तो बेशक मैं आपको ये गारंटी दिला सकती हूँ कि जो आर्ट्स बैकग्राउंड के बच्चे हैं उन्हें बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। साइंस में तो इतना दिक्कत नहीं होता है मैथ्स, मैथ्स और रीजनिंग वाले पोर्शन में, बट आर्ट्स वाले बच्चे भी इजीली 35 प्लस ला सकते हैं। वो कैसे ला सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगी कि आपको करना क्या क्या है। अब मैं यहाँ पे आपको कुछ क्वेश्चन बता रही हूँ कि किस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में मोस्टली पूछे जाते हैं, कौन से आयोग के फेवरेट क्वेश्चंस होते हैं। कुछ क्वेश्चंस आयोग के इतने फेवरेट होते हैं, ऑलमोस्ट हर एग्जाम में आपको वो रिपीटेड वो देखने को मिलते ही मिलते हैं।
तो चलिए वन बाय वन अगर हम कुछ क्वेश्चंस देखें तो उन्हें कैसे सॉल्व करना है हम उनको देखते हैं। Here we have a question. The sum of three numbers is 98. If the ratio of first and second is 2 ratio 3 and that of the second to, th- to the third is 5 ratio 8, the second number is. आपको इसमें हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम वालों को कोई घबराने की जरूरत नहीं है, हमारी क्लासेस बाइलिंगुअल होंगी, हिंदी में भी मैं इसको बताऊंगी। इसका मतलब है कि तीन नंबर है यानी तीन संख्याएं हैं, उनका सम योग है वो 98 है। बाय the way हमारे पास कोई भी तीन संख्याएं हैं, कोई भी तीन हो सकती है, वो हमें नहीं पता है, उनका सम 98 है, अट्ठानवे है। अब इन्होंने दे रखा है if the ratio of first to second, मैंने ले ली तीनों नंबर ए बी सी और उन्होंने पहले और दूसरे का अनुपात दो अनुपात तीन दिया है, टू रेशियो थ्री, ये कोई अनुपात है हमारे पास। और second to third is five ratio eight और दूसरा और तीसरे का है आपके पास पांच अनुपात आठ। और आपको पूछा हुआ है कि दूसरा नंबर क्या है, यानी आपको बी ज्ञात करना है। तो वो कैसे फाइंड करेंगे उसके लिए मैं आपको इजी सी ट्रिक बताती हूँ। पहले आपको तीनों का अनुपात ज्ञात करना पड़ेगा या तीनों का रेशियो ज्ञात फाइंड करना पड़ेगा। अभी केवल आपके पास पहले और दूसरे का है और सेकंड कंडीशन में आपके पास दूसरे और तीसरे का है। तो आपको क्या करना है, सी के लिए यहाँ पे क्या करते हैं, जो इससे पहले वाला नंबर होता है उसे लिख देते हैं थ्री। यहाँ पे ए के लिए क्या करते हैं, जो इसके बाद वाला नंबर है उसे लिख देंगे फाइव, यानी इसको मैंने यहाँ पे लिख दिया, इसको यहाँ पे लिख दिया। अब हमें क्या करना है, सबको मल्टीप्लाई कर देना, five into two ten, five into three fifteen, eight into three twenty four. हम इसे चाहें तो शॉर्ट कर सकते हैं बट ये कट नहीं रहा है, तो यही हमारा तीनों का रेशियो हो गया। मतलब अगर हम तीनों संख्याओं का अनुपात, तीनों संख्याओं का रेशियो देखें तो हो गया ten to fifteen twenty four, ये आपका अनुपात हो गया। अब उन्होंने पूछा है कि दूसरी संख्या क्या होगी और साथ में उन्होंने बोला था कि तीनों संख्याओं का सम 98 था, तो हमें क्या करना है, तीनों संख्याओं को सम कर देना है। बाय the way हमने मान दिया पहली पंद्रह है, सॉरी पहली टेन है, दूसरी फिफ्टीन और तीसरी ट्वेंटी फाइव है, तो हम दो, तीनों को ऐड कर देंगे। तो ये हमारे पास आया nine two one three and four, forty nine, जो कि फोर्टी नाइन योग है 98 के। If 49 is equal to 98 तो 1 is equal to 98 upon 49 which is 2, 1 is equal to 2। अब हमें पूछा हुआ है बी सेकंड नंबर कौन सा होगा, तो सेकंड नंबर है हमारा 15। If 1 is equal to 2 तो 15 is equal to 15 into two which is thirty. यानी हमारा जो सेकंड नंबर था बी था, वो हमारे पास आया थर्टी। अगर फर्स्ट नंबर पूछा होता तो टू इंटू टेन ट्वेंटी हो जाता, और थर्ड नंबर पूछा होता तो twenty four into ten which is two four zero. इस क्वेश्चन को आप इजीली दस से पंद्रह सेकंड में कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आपको समझाया तो थोड़ा टाइम लगा, वरना ये बहुत जल्दी हो जाता है। अब हम अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारे पास यहाँ पे एक परसेंटेज का क्वेश्चन है। अब इसे कैसे करना है, एक क्वेश्चन है, the population of town increased from one seven five triple zero to two six two five double zero in a decade. The average percentage increase of a population per year. इसका मतलब है सिंपली ये पूछा हुआ है कि इतने से इतनी हो गई कोई जनसंख्या किसी टाउन की या किसी नगर की, तो पूछा हुआ है कि प्रतिशत में कितनी वृद्धि हुई, कितने प्रतिशत संख्या बढ़ी। इस क्वेश्चन को हम सिंपली एक इजी वे में समझ सकते हैं कि बाय the way कोई राम है, उसकी जो इनकम थी वो सौ रुपए थी और उसकी इनकम सौ से दो सौ हो गई। तो अब पूछा हुआ है कि उसकी इनकम किस तरीके से बढ़ी, कितनी बढ़ी। मैं जो आपको बात कर रही थी कि एक टाइप के क्वेश्चन होते हैं उन्हें कैसे करना है। तो अगर सौ से दो सौ हो गई तो उसकी इनकम में प्रतिशत वृद्धि बताइए या कितनी परसेंट उसकी इनकम इंक्रीज हुई। अब कितनी हुई, सौ से दो सौ हुई तो बढ़ी कितनी है, टू, टू हंड्रेड माइनस हंड्रेड, यानी सौ तो बढ़ गई उसकी। अब सौ बढ़ी और कितने में से बढ़ी, सौ में से बढ़ी, इंटू हंड्रेड प्रतिशत का जब भी हमें निकालना होता है तो इंटू हंड्रेड होता है, तो सौ से सौ कटा, यानी उसकी जो इनकम बढ़ी है वो सौ परसेंट बढ़ी। यहाँ पे अगर पचास होता और फिर दो सौ हुई होती तब कैसे करते हम, टू हंड्रेड माइनस फिफ्टी यानी डेढ़ सौ रुपये उसके बढ़े। अब डेढ़ सौ कितने में से बढ़े हैं, पहले कितनी थी जो फर्स्ट इनकम थी उसकी वो थी फिफ्टी इंटू हंड्रेड, इसे करेंगे हम two, two into डेढ़, one fifty equal to three hundred, ओ हाँ थ्री हंड्रेड, इसका मतलब तीन सौ प्रतिशत की उसके इनकम में वृद्धि हुई है। सेम कंडीशन यहाँ पे अप्लाई होगी, इतनी थी पहले और फिर इतनी हो गई। तो अब ये हमें जो थी one seven five triple zero से बड़ी है वो two six two five double zero. अब हमें देखना बढ़ी कितनी है, तो जब हम इसमें से इसको माइनस करेंगे तो ये आएगा eight seven five double zero, इतनी इसकी इनकम बढ़, सॉरी इतनी जो जनसंख्या थी, पॉपुलेशन थी, वो बढ़ गई। अब कितने में से बढ़ी है, इतने में से पहले इतनी थी तो उसे हम नीचे रख देंगे।
और फिर हम इसका प्रतिशत निकाल लेंगे, यानी मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। जब भी प्रतिशत निकालना होगा तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे। जब मैं आपको परसेंटेज वाला टॉपिक समझाऊंगी तो वन बाय वन मैं उसके कैसे करना है, किससे स्टार्ट करना है वो मैं आपको बता दूंगी। अब इसे आप काट के सॉल्व कर सकते हैं, कितना आ रहा है वो आप उसका आंसर निकल जाएगा। तो ये आपका आ रहा है फिफ्टी परसेंट, जो कि आपका राइट आंसर है। आपको इसी तरीके से किसी भी क्वेश्चन में इतना बड़ा देख के घबराना नहीं है, इनके बहुत छोटे छोटे ट्रिक्स होती हैं जिन पे आप, जिन पे ये बेस्ड होते हैं और बहुत इजीली ये सॉल्व हो जाते हैं। अब हम अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब जो अगला क्वेश्चन है ये है आपका प्रॉफिट एंड लॉस से, लाभ और हानि से। इसमें है question, a man buys a cycle for rupees fourteen hundred and sells it at a loss of fifteen percent. What is the selling price of the cycle? इसमें आपको दिया हुआ है कि एक आदमी ने एक साइकिल चौदह सौ रुपए में खरीदी। खरीदी मतलब कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य जो है उसका वो आपका हो गया चौदह सौ रुपए, और उसने उसको बेच दिया। बेचा कितने में ये नहीं दिया है, एसपी या विक्रय मूल्य आपको नहीं दिया हुआ है, बल्कि आपको विक्रय मूल्य पूछा हुआ है। उसने ये बोला कि उसने लॉस, लॉस यानी हानि पे फिफ्टीन परसेंट की हानि पे उसे बेच दिया। अब इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसको इस, इसका जो बेसिक वो है उसे कैसे सॉल्व करेंगे, इजी वे कैसा है। हमको सबसे पहले क्या करना होता है कि जो सीपी होता है उसे या क्रय मूल्य होता है उसे हमेशा सौ मानिए। अब देखिए हानि कितनी हुई है उसे, पंद्रह परसेंट की, यानी अगर उसने सौ रुपए में कोई चीज खरीदी थी, पंद्रह पंद्रह रुपए का उसने लॉस उठाया, तो उसने बेच कितने में दी, वो पिचासी रुपए में बेच दी। ये उसका बेसिक बोलने की बात है, मतलब ये क्वेश्चन बोलना चाह रहा है। तो अब लेकिन एक्चुअल में जो उसका क्रय मूल्य है वो एक सौ चालीस है, यानी जो ये सौ हमने माना है ये सौ है आपका एक सौ चालीस के बराबर, तो एक कितने के बराबर हो जाएगा, one four zero upon hundred, जो कि हो गया सेवन अपॉन फाइव। और हमें पूछा क्या है, एसपी। एसपी अभी हमने निकाला एटी फाइव, तो एटी फाइव कितना होगा, तो eighty five is equal to seven upon five into eighty five, और फाइव से ये कट जाएगा फाइव, तो यहाँ पे हमारा आया सेवनटीन, और seventeen into seven one one nine. इसका मतलब था कि जो विक्रय मूल्य या एस सेलिंग प्राइस या एसपी आया, वो आया उसका वन वन नाइन, जबकि उसने जो साइकिल थी वो एक सौ चालीस रुपए में खरीदी थी और उसको उसके पे हानि या लॉस हुआ था वो पंद्रह परसेंट का होता है। इसी तरीके से हम शॉर्ट ट्रिक्स से या फिर इजी वे में क्वेश्चंस आगे भी अपने करते जाएंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहिए। बाकी आप जो स्क्रीनिंग के तीन पोर्शन है वो आपको कौशिक कौशिक सर पढ़ाएंगे। वो इस फील्ड में बहुत सीनियर है, बहुत उनको नॉलेज है। मैं ये बोल सकती हूँ कि उन्हीं के उन्हीं की गाइडेंस के अंडर मेरा ए आर ओ का जो प्रीलिम्स है, उनकी ट्रिक्स और जो नॉलेज देते हैं, उसी की वजह से मेरा ए आर ओ प्रीलिम्स भी निकला है। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। जुड़े रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए good luck. I hope and I pray कि आप सभी लोगों का स्क्रीनिंग निकले और आप लोग अपने मेंस के एग्जाम में बैठे, अपने सब्जेक्टिव एग्जाम में बैठे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।